आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे Vodafone idea के बारे में। यहां पर अनदर टैरिफ हाइक की उम्मीद लगाई जा रही है, जिसकी वजह से आज बहुत तकड़ा जंप हुआ है। क्या इसमें निवेश करने का सही समय है? आइए चलकर विश्लेषण करते हैं और बताते हैं हमारा क्या व्यू बन रहा है इस स्टॉक में। अब आज की तेजी दो कारणों से। सबसे पहला, यहां पर एक्सपेक्टेड है अनदर हाइक, और यह हाइक सिर्फ Vodafone idea ही नहीं, अक्रॉस द इंडस्ट्री होगी, जिसमें शायद एयरटेल लीड करेगा हाइक करने के लिए, which is considered as good for telecom sector. अगर हाइक बनती है तो ये टेलीकॉम सेक्टर के लिए अच्छी एडवांटेज लेके आएगा, क्योंकि काफी एक्सपेंसेस बढ़े हुए हैं और इनका एवरेज रेवेन्यू काफी कम है पर यूजर के साथ में। सीईओ रविंद्र ठक्कर जी ने कहा है कि जो इन्होंने पहले मिनिमम प्राइस सेट किया था निन्यानवे रुपए, अब यहां पर किसी भी सर्विस के लिए चाहे आप टू जी ही सर्विस ले तो आपको नाइनटी नाइन रुपीज सर्व करने पड़ेंगे, जो कि एक अच्छी बात मानी जाएगी। और लोग बाद निन्यानवे रुपए ना लेकर अब चाहेंगे कि वो अपनी फोर जी का सर्विस पैक लें, जो आराम से एक सौ अस्सी दो सौ रुपए तक मिल जाता है। तो इससे टैरिफ हाइक बढ़ने की बहुत ज्यादा चांसेस लग रही हैं एज पर एनालिस्ट एक्सपेक्टेशन। यहां पर टैरिफ हाइक दो हज़ार बाईस में फिर से आएगा और यहां पर जो इसको उम्मीद लगाई जाएगी और तेईस में भी फर्दर हाइक होगा। तो ये अब यहां से लग रहा है कि टेलीकॉम सेक्टर का जो लॉस मेकिंग है, हर साल दर साल हर कंपनी लॉस बना रही है, ये अब स्टॉप होगा। और यहां पर फंडिंग की भी बहुत अच्छी बात आ रही है, जिसके बाद हम चल रहे हैं। हमने कहा है, जैसा आपको बताया था दूसरे वीडियो में भी, कि बहुत जल्द यहां पर फंडिंग अप्रूवल आने वाला है। Banks from Middle East are very interested, और तीन बैंक हैं जो अप्रोक्सीमेटली आठ सौ करोड़ रुपया तीनों इंडिविजुअल लेवल पर निवेश करेंगे मिनिमम अमाउंट। तो ये एक बहुत अच्छी खबर होगी, जैसे ही ऑफिशियल बनेगा तो ये स्टॉक काफी तेजी से ऊपर बढ़ेगा हमारे हिसाब से। Vodafone idea स्टॉक के लिए आज अच्छी खबर, यहां पर ARPU is getting better as well as हमारा टारगेट नियर टर्म के लिए पचास रुपए का है इसका। बाय कीजिए, होल्ड रखिए, अपने बच्चों के लिए ये स्टॉक एज अ गिफ्ट रखिए अपने पास में। Technical Analysis करके देखते हैं कि क्या हो रहा है यहां पर Vodafone idea के स्टॉक में अगर देखा जाए तो। तो आज देखिए, जब यहां पर इसकी डिस्कशन हुआ कि यहां पर बैंक्स का कुछ फंडिंग क्लियर चल रहा है, डिस्कशन फाइनल स्टेज में पहुंच गई है, तो स्टॉक ने काफी तेजी से दस रुपए सत्तर पैसे से बढ़कर ग्यारह रुपए चालीस पैसे तक छलांग मारी है। तो करीब सत्तर पैसे का इसने बढ़ोतरी दिखाई है आज। ओवरऑल थ्री परसेंट के आसपास इंक्रीमेंट आया है। वॉल्यूम देखें तो वॉल्यूम यहां पर करीब पच्चीस लाख शेयर हैंड एक्सचेंज हुए हैं, जिसमें से पच्चीस परसेंट की डिलीवरी हुई है, यानी कि छह लाख के आसपास यहां पर डिलीवरी मानी जाएगी। तो बहुत अच्छा दिन रहेगा हमारे हिसाब से। और अगर Vodafone idea का देखें तो ये काफी अच्छा कंसोलिडेशन फेज हो चुका है इसका भी यहां पर, और अब ये यहां से ऊपर निकलने की तैयारी कर रहा है। पिछले दस दिनों से काफी लोअर लेवल पर काफी बढ़िया बाइंग चल रही है, आज भी अच्छे वॉल्यूम के साथ बाइंग हुई है यहां पर।
बुलिंजर बैंड को देखें तो बैंड के मीन लेवल पर है, यहां से ऊपर जाने की तैयारी करेगा। सबसे पहला target तेरह रुपए का और लॉन्ग टर्म का target पचास रुपए का, जैसा हमने बताया। सुपर ट्रेंड अभी सेल सिग्नल है, जैसे ही बारह रुपए पचासी पैसे तोड़ेगा तो ये यहां से ऊपर जाने की शुरुआत करेगा। और आरएसआई का लेवल इकतालीस होना यहां पर एक न्यूट्रल जोन कहलाता है, जो यहां से ऊपर जाएगा। देखिए कस्टमर अब को पैसा ज्यादा देना पड़ेगा, ये तो क्लियर बात है कि इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, कस्टमर को यहां पर पेमेंट ज्यादा आने चाहिए। एआरपीयू पंद्रह परसेंट तक उछाल लग सकता है एआरपीयू का यहां पर, जो कि हमारे हिसाब से बहुत अच्छा व्यू बनेगा। एक सौ बीस रुपए से बढ़कर ये करीब करीब एक सौ चालीस तक पहुंच जाना चाहिए एआरपीयू। तो लॉन्ग टर्म के लिए अगर आपको शॉर्ट टर्म के target जानने हैं, लॉन्ग टर्म के target जानने हैं किसी भी stock के, तो हमारे पेड मेंबर बन सकते हैं फिफ्टी नाइन रुपीज के चार्जेस पर। अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम उम्मीद करते हैं आप यहाँ पर सीख पा रहे हैं। चाहे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, please consult your financial adviser, और चैनल का फायदा जरूर आपकी वेल्थ खुद प्रोटेक्ट करेगा। और अगर आपको हमारे साथ जुड़ना है तो मेल ड्रॉप कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।